बुधुवार को खेले गए कॉलकाता नाइट राइडर्स बना मुंबई इंडियन्स के बीच मुखाबले में केके आर ने अवश्वस्निय धंग से मुखाबला अपने नाम किया जिसमें जीत के सबसे बड़े हीरो रही पैट कमिन्स जिन्होंने मातर 15 गेंदो पर ही 56 रन लगा कर कॉलकाता नाइट राइडर्स को विजेता बनाया पैट कमिन्स ने डैनियल सैम्स के ओवर में 35 रन निकालते हुए केके आर को एक तरफा जीत दिलाई केके आर के इस जीत के बाद ना तो मुंबई के कप्तान रोहिच शर्मा खुश दिखाए दिये ना हे मुंबई इंडियन्स के फैंस लेकिन मुंबई इंडियन्स के फैंस अब सिर्फ मुंबई के हार पर ही नहीं बलकि भारत के दिगज बल्यबाज विरेंदर सहवाग के एक ट्वीट पर भी भड़क रही है जो उन्होंने मुम्बई की हार के बाद किया पूर्व भारती बल्लेबाज विरेंदर सहवाग अपने हाजर जवाब के लिए जाने जाते है जो सूशल मीडिया पर मीम्स के जरीए लोगों का खूब मनुरंजन करते हैं लिकिन भुधवार को किये गए उनके एक ट्वीट से अब मुंबई इंडियन्स के फैंस ने बवाल मचा दिया है सबसे पहले आपको बता दे कि आखिर उन्होंने क्या ट्वीट किया सहवाग ने ट्वीट करते हुए लिखा कि ये जीट ठीक ऐसी ही है जैसे किसी के मुह से निवाला चीनना सौरी वड़ापाव चीन लिया गया हो बता दे कि वड़ापाव मुंबई का मशुहूर वेंजन है जिसे लेकर सहवाग ने ट्वीट किया लेकिन अब ये ट्वीट रोहित के फैंस को बिलकुल भी पसंद नहीं आ रहा है जिसकी वजह से उनकी खूब आलोचनाएं भी की जा रही है क्योंकि फैंस का मानना है कि सहवाग के ऐसा करने से उन्होंने मुंबई इंडियन्स और रोहित का अपमान किया है हाला कि कुछ घंटे के बाद भारत के पूर्व ओपनर ने अपनी सफाई पेश की जिसके लिए उनको दूसरा ट्वीट करना पड़ा और उन्होंने इस दौरान मुंबई के कप्तान रोहित शर्मा के फैंस को शान्त होने के लिए कहा इतना ही नहीं बलकि सहवाग ने खुद को रोहित का फैंन बताते हुए मामले को सम्हालने की कोशिश की जिसके बाद जाकर मामला शान्त हुआ बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ